हेलो दोस्तों, तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस को भी ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए। तो पिछले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 146 तक डिस्कस कर लिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 147, जो कि इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है। इसमें पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी तरंगें सभी भूकंपीय तरंगों में सबसे तीव्रगामी हैं? तो कौन सी वेव्स होती हैं अर्थक्वेक में जो सबसे फास्ट वेव्स होती हैं? ऑप्शन ए प्राइमरी वेव्स इसके लिए राइट आंसर है। प्राइमरी वेव्स को हम पी वेव्स भी बोलते हैं। पी स्टैंड फॉर प्राइमरी। ये तरंगें, ये वेव्स जो होती हैं वो ध्वनि तरंगों की तरह जो है लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होती हैं, जबकि जो सेकेंडरी वेव्स होती हैं वो स्लोअर होती हैं as compare to P waves यानी प्राइमरी वेव्स। सेकेंडरी वेव्स को हम एस वेव के नाम से भी जानते हैं। P stand for primary and S stand for secondary. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Which of the following is called thunderstorm clouds? Option C cumulonimbus इसके लिए राइट आंसर है। आमतौर पर गरज वाले बादलों के रूप में इसे जाना जाता है। ये जो क्यूमुलोनिम्बस है ये एकमात्र प्रकार का बादल है जो ओलावृष्टि, गरज और बिजली पैदा कर सकता है। इसमें तीनों चीज़ें हो सकती हैं, ओलावृष्टि, गरज और बिजली। और जनरली बात करें तो क्लाउड्स की, तो क्लाउड्स जो हैं 100 से अधिक प्रकार के जो क्लाउड्स हैं, बादल हैं, वो मौजूद हैं। और ये डेटा जो है इंटरनेशनल क्लाउड एटलस के अनुसार है कि 100 से अधिक तरह के बादल हो सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इसमें 149 में हमसे पूछा गया है, सभी प्रकार प्रकार की आंधियों में सबसे छोटी किंतु सर्वाधिक विनाशकारी तथा प्रचंड है। तो ऑप्शन बी इसके लिए राइट आंसर है, ऑप्शन बी टॉर्नेडो। तो टॉर्नेडो एक भयंकर उष्णकटिबंधीय तूफान है। इसमें हवाओं की जो गति है वो लगभग 325 किलोमीटर प्रति घंटा तक हो सकती है, या कई बार इससे ज़्यादा भी इसकी गति होती है। और आपने देखा होता है जब टॉर्नेडो आता है तो ये एक फनल के रूप में इसका आकार दिखाई देता है। एक बहुत तेज घुमावदार हवा के साथ तूफान जो है जब उठता है तो उसे टॉर्नेडो कहते हैं। और बात करें विश्व में अब तक के सबसे जो विनाशकारी टॉर्नेडो है तो साल उन्नीस सौ नवासी में, 1979 में पूर्वी पाकिस्तान में, जिसे आजकल हम बांग्लादेश के नाम से जानते हैं, उसमें भोला चक्रवाती तूफान, जिसका नाम भोला रखा गया था, वो आया था। और ये तूफान इतना भीषण था कि इसमें लगभग 5 लाख लोगों की जान चली गई थी। बंगाल की खाड़ी से उठकर चले इस तूफान की शुरुआत 8 नवंबर 1970 को हुई थी। माफ़ कीजिए, 1979 नहीं, 12 नवंबर 1970 को ये आया था। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ऑप्शन ए ग्योटो, ग्योटस इसके लिए राइट आंसर है। जो सपाट शीर्ष वाले समुद्री उत्थान हैं उन्हें हम ग्योटस कहते हैं। अधिकांश जो ग्योटस हैं वो समुद्री पर्वत हैं, वो जो विलुप्त ज्वालामुखी होते हैं उनसे बने होते हैं समुद्र के अंदर। और ग्योटस में जो है बड़े सपाट शिखर होते हैं।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 150 का ए राइट ऑप्शन था। 151 में हमसे पूछा गया है ऑप्शन सी लाल सागर। लाल सागर में सबसे अधिक लवणता देखने को मिलती है। यहाँ देख सकते हैं आप, लाल सागर को हम कैस्पियन सागर के साथ अगर डिस्कस करें तो कैस्पियन सागर के दक्षिण भाग की लवणता मात्र 170 प्रति हज़ार एवं उत्तरी भाग में केवल 14 प्रति हज़ार पाई जाती है। और देखें अगर लाल सागर की तो मृत सागर या रेड सी जिसे हम कहते हैं, मृत सागर को सॉल्ट भी कहा जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, रेड सी में सबसे अधिक लवणता है और मृत सागर की अधिकतम लवणता प्रति हज़ार दो सौ चालीस है, जबकि हमने कैस्पियन सी की देखी थी प्रति हज़ार एक सौ सत्तर थी। जबकि बात करें झील की तो टर्की की वॉन झील विश्व की सबसे लवणीय झील है, जिसकी लवणता 333% है। और भारत की सबसे अधिक लवणता वाली झील की अगर बात करें तो समुद्र के किनारे स्थित होने के कारण इस झील का पानी दिसंबर से जून माह तक सबसे खारा होता है और अन्य महीनों में इसका पानी मीठा हो जाता है। भारत में सबसे ज़्यादा लवणता वाली झील जो है राजस्थान की सांभर झील है और उसके बाद चिल्का झील है जो कि उड़ीसा में स्थित है। तो सांभर झील आप याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, पादप वृद्धि के लिए सर्वोत्तम मृदा है। The best soil for plant growth is option B loam या दोमट मिट्टी, इसके लिए राइट आंसर है। दोमट मिट्टी में रेत, गाद और चिकनी मिट्टी का ये मिश्रण होता है। यह आमतौर पर खेती के लिए सबसे अच्छी मिट्टी है क्योंकि इसमें जल धारण क्षमता जो होती है सबसे अच्छी होती है। इसके साथ ही दोमट मिट्टी में जो है अच्छी मात्रा में पोषक तत्व और कार्बनिक पदार्थ भी होते हैं जो पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक होते हैं। ऑप्शन बी 152 के लिए राइट आंसर था। अगला है डी, निम्नलिखित में से कौन सा समान खाद्य श्रृंखला का एक हिस्सा नहीं है? 153 देख सकते हैं आप, फ्रॉग, स्नेक, इंसेक्ट ये एक ही श्रृंखला से संबंधित हैं, जबकि बकरी, गोट ये जो है सेम फूड चेन का पार्ट नहीं है। 153 का डी राइट ऑप्शन है क्योंकि कीट जो है उसको मेंढक खाता है, मेंढक को सर्प खा जाता है, लेकिन बकरी जो है अलग चेन से आती है। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें पूछा गया है निम्न में से क्या निर्वनीकरण का एक प्रतिकूल प्रभाव नहीं है? Which of the following is not an adverse effect of deforestation? Option A acid rain इसके लिए राइट आंसर है। डिफॉरेस्टेशन का मतलब है कटिंग डाउन ऑफ अ फॉरेस्ट, मतलब जंगलों को काटना, और ये कई बार नेचुरल भी होता है और एक्सीडेंटल मेथड्स भी होते हैं। तो the loss of trees and other vegetation can cause climate change. तो अगर डिफॉरेस्टेशन होता है तो उससे क्लाइमेट चेंज हो सकता है, सॉइल इरोजन हो सकता है, फियर क्रॉप हो सकती हैं, फ्लडिंग हो सकता है, increase in green house effect, green house gases हो सकता है, लेकिन एसिड रेन जो है इसके लिए उत्तरदायी नहीं हो सकता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। स्टेपी एक लाक्षणिक वनस्पति है। तो स्टेपीज क्या होता है? तो स्टेपीज जो होते हैं एक बड़े घास के मैदान होते हैं जिसमें समशीतोष्ण वातावरण होता है, जिसमें गर्म, गर्मियों में गर्म और ठंडी में बहुत सर, अधिक सर्दी होती है। इसमें घास ज़्यादा होती है और पेड़ पौधे कम होते हैं। ये इस तरह की एक सिचुएशन है जिसमें जो ड्राई होती है, फ्लैट ग्रासलैंड्स होते हैं with no tree and cool climate. तो स्टेपीज में किस तरह की वनस्पति होती है? बिना पेड़ बिना पेड़ वाला सूखा होता मैदान होता है जिसमें घास होती है और ठंडी जलवायु होती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। और इस घास की जो औसतन ऊंचाई है वो डेढ़ मीटर तक लंबी ये घास हो सकती है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, बेडॉन्स मेनली रियर, यानी बेडॉन्स या बद्द या बेद्दू मुख्यतः पाले जाते हैं, पालते हैं। तो ये क्या पालते हैं? एक्चुअली ये बेडॉन्स जो है या बद्दू या बेद्दू भी इनको बोलते हैं, ये एक प्रकार की जनजाति है और ये खाना बदोश लोग होते हैं जो कि रेगिस्तानों में रहते हैं। ये मुख्य रूप से अरब और सीरिया के रेगिस्तानों में और मिस्र के सिनाई और सहारा रेगिस्तान में ये रहते हैं। दुनिया भर में कुल लगभग चार मिलियन के करीब जो है ये जनजाति के लोग हैं, यानी बेंडोस। और ये क्या पालते हैं मुख्यतः? तो ये ऊंट पालते हैं। याद रखेंगे कैमल्स, ऑप्शन बी इसके लिए राइट आंसर है 156 का। 157 देख लेते हैं। इजराइल और जॉर्डन में आपको जो है ये जनजाति बेडोस देखने को मिलेगी। क्विनिन का निष्कर्षण निम्न की छाल से किया जाता है। तो quinine is extracted from the bark of, तो किसकी छाल से? ऑप्शन सी सिनकोना वृक्ष, इसकी छाल से ये एक्सट्रैक्ट किया जाता है, निकाला जाता है, ये नेचुरली निकाला जाता है। और अगर बात करें तो सिंथे सिंथेसाइज्ड भी इसको लेबोरेटरी में तैयार किया जा सकता है। तो प्राकृतिक रूप से जो है सिनकोना की छाल से जो है क्विनिन्स का एक्सट्रैक्शन किया जाता है या फिर लैब में भी तैयार किए जाते हैं। कुनैन्स को कम से कम एक हाइड्रोकार्बन और एक क्लोरीन युक्त हाइड्रोकार्बन कीटोन या अल्कोहल के विलायक मिश्रण के साथ उपचारित करके सिनकोना छाल के क्षारीय द्रवीकरण से प्राप्त जमीनी उत्पाद से निकाला जाता है। पसंदीदा अनुपात हाइड्रोकार्बन के आयतन के हिसाब से पाँच बाईस भाग और भाग सौ है। इतने डिटेल में मत जाइए। वन फिफ्टी सिक्स सेवन का सी जो है राइट ऑप्शन है। अच्छा, लास्ट वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 136 डिस्कस किया था। ऑप्शन ए आंसर की हिसाब से इसका सही ऑप्शन दिया गया था। अकबर ने जिस सूफियाना मत को प्रस्तुत किया उसे अकबर ने क्या कहा था? तो दीन इलाही, या फिर दीन इलाही का दूसरा नाम तौहीद इलाही भी था। तो 136 का ए और बी दोनों राइट ऑप्शन होगा, क्योंकि दीन इलाही का दूसरा नाम तौहीद इलाही था। तो ऑप्शन डी 136 का राइट ऑप्शन होना चाहिए। आप भी एक बार इसको चेक कर लें। अगला क्वेश्चन है, पौधरोपणी कृषि है यानी प्लांटेशन एग्रीकल्चर इज, तो किस प्रकार की कृषि है? ऑप्शन डी इसके लिए राइट आंसर होगा। लेबर इंटेंसिव भी है और कैपिटल इंटेंसिव भी है। तो गन श्रम गहन और पूंजी गहन इसके लिए राइट ऑप्शन होगा। तो रोपण कृषि वाणिज्यिक कृषि का ही एक प्रकार है, जहां पर चाय, कॉफी, काजू, रबड़, केला, कपास आदि की फसल उगाई जाती है। इस प्रकार की कृषि में बड़े पैमाने पर श्रम और पूंजी की आवश्यकता होती है। उत्पादन का प्रसंस्करण या प्रोसेसिंग जिसे कहते हैं वो भी खेतों के निकट ही कारखानों में की जाती है। तो प्लांटेशन एग्रीकल्चर जो है वो लेबर इंटेंसिव भी और कैपिटल भी। ऑप्शन डी 158 का राइट था। 159 देख लेते हैं। तो बात करें रशिया की, तो रशिया का मुख्य उत्पादक जो है तेल है, ऑयल, उसके बाद प्राकृतिक गैस यानी नेचुरल गैस, लौह अयस्क, तांबा, हीरा, सोना, लकड़ी तथा ताजे मछली के भंडार हैं यहाँ पर रशिया में। तो ऑप्शन में जो है ऑयल नहीं दिया गया है, तो ऑयल के बाद जो है नेचुरल गैस का ये प्रोड्यूसर है, उत्पादक है, तो ऑप्शन डी 159 का राइट होगा। इसके अलावा अगर ऑयल दिया होता, तेल दिया होता, तो तेल नंबर वन पे आता। और जैसा हमने पढ़ा कि तांबा, हीरा, सोना, लकड़ी और ताजे ताज़ी मछली जो होती है उसका भी उत्पादक है काफ़ी बड़ा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, माउंट एवरेस्ट अवस्थित है, तो आप जहाँ सभी जानते होंगे माउंट एवरेस्ट जो है लोकेटेड एट नेपाल, तो नेपाल में है ये। थोड़ा और देखें, माउंट एवरेस्ट एशिया में हिमालय में तिब्बत और नेपाल के बीच की सीमा पर स्थित है। माउंट एवरेस्ट तिब्बती पठार पर महालुंगर रेंज में स्थित है, जो कि किंग जोंग गाया यूयान के नाम से जाना जाता है। शिखर जो है सीधे तिब्बत और नेपाल के बीच है। यहाँ पर तिब्बत का ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो इसलिए नेपाल यहाँ पर राइट टिक किया गया है। और आप जानते होंगे नेपाल में जो है माउंट एवरेस्ट को सागर माथा के नाम से जाना जाता है, जबकि तिब्बती लोग जो हैं इसको चोमोलुंगमा के नाम से जानते हैं, यानी पहाड़ों की देवी माँ। शुरुआत में जो है माउंट एवरेस्ट को पीक 15 यानी पीक 15 के नाम से भी जाना जाता था और इसकी ऊंचाई 8840 मीटर है। 8840 मीटर एक एवरेज है। अलग अलग सर्वेक्षणों के अनुसार से कई बार इसकी ऊंचाई जो है 8848, कई बार 8872, कई बार 8850 और कई बार 8845 मीटर तक मापी गई है। याद रखेंगे आप। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कार्डामोम की पहाड़ियों को यह भी जाना जाता है, यानी cardamom hills are also known as. Option B Yelagiri hills इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट टिक किया गया है। आप भी इसको एक बार चेक करेंगे, मैंने चेक किया तो ऑप्शन बी इसका राइट ऑप्शन होगा। The cardamom hills are known as Yala Mela या फिर Yelagiri hills in the south southern mountain range and also the part of southern western Ghat. They are located in the southwest of Tamil Nadu and southeast Kerala. तो तमिलनाडु और केरला में ये स्थित हैं।
और इनका नाम जो है कार्डामोमा हिल इसलिए पड़ा क्योंकि यहाँ पर जो है छोटी इलायची का उत्पादन बहुत होता है, तो इसलिए इसको कार्डामम हिल नाम दिया गया। इसके अलावा इलायची के अलावा कॉफ़ी और जो काली मिर्च का उत्पादन है वो भी यहाँ पर बहुत पैमाने में, बड़े पैमाने में होता है। 161 का बी राइट ऑप्शन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें हमसे पूछा गया है कलादन नदी या फिर इसको कालादान नदी भी बोलते हैं, ये कहाँ पर स्थित है या फिर ये कहाँ की प्रमुख नदी है, मुख्य नदी है। तो यहाँ देख सकते हैं आप कालादान नदी या इसको हम छिमतुई पुई नदी या फिर तुईपुई नदी भारत के ये मिजोरम राज्य और म्यांमार के चिन राज्य व रखाइन राज्य में बहने वाली नदी है। तो भारत से रिलेट करें तो हम ये मिजोरम में स्थित है। भारत, भारत म्यांमार अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर एक छोटा भाग इस नदी द्वारा निर्धारित है और यहाँ इसकी एक उपनदी जिसको तियो नदी बोलते हैं वो भी इसमें आकर मिलती है। यह मिजोरम की सबसे लंबी नदी है और यह राज्य के दक्षिणी पूर्वी भाग में ये बहती है। सन 1904 में कलादान नदी द्वारा जो था सितवे की बंदरगाह से नौका चलाकर मिजोरम तक आया जा सकता था। तो चलिए ऑप्शन सी जो है 162 का राइट ऑप्शन था। 163 में हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन दिसंबर माह के दौरान अधिकतम सूर्य प्रकाश प्राप्त करता है या पाता है। ऑप्शन सी कन्याकुमारी इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ देख सकते हैं आप सही उत्तर कन्याकुमारी है। कन्याकुमारी मकर रेखा के सबसे निकट है, इसके कारण दिसंबर के दौरान यहाँ पर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं। ये कई बार शहर का नाम ही नहीं होता तो या इसके जगह दूसरे शहर का नाम होता है जैसे चेन्नई। तो चूंकि चेन्नई अन्य शहरों की तुलना में भूमध्य रेखा के करीब है इसलिए अधिकतम सौर ऊर्जा रेडिएशन प्राप्त करता है। सूर्य से आने वाली जो रेडिएशन होती हैं वो भूमध्य पर रेखा पर सबसे मजबूत होती है, यानी सबसे ज़्यादा होती है। इसका कारण यह है कि रेडिएशन की तीव्रता 90 डिग्री कोण पर सबसे मजबूत होती है और भूमध्य रेखा सूर्य के साथ इस तरह संरेखित है, होती है कि इस कोण से विकिरण यानी रेडिएशन आसानी से प्राप्त हो सके। 163 का सी कन्याकुमारी राइट ऑप्शन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें हमसे पूछा गया है निम्नलिखित राज्यों में से कौन अम्लीय मृदा धारण नहीं करता है। Which of the following state doesn't does not possess acid soil, acidic soil. निम्नलिखित राज्यों में से कौन अम्लीय मृदा धारण नहीं करता है? तो ऑप्शन ए राजस्थान इसके लिए राइट ऑप्शन होगा। तो बात करें एसिडिक सॉइल की, तो एसिडिक सॉइल वो होती है those that have a pH value, जिनकी पीएच वैल्यू जो हो 5.5 से यानी 5.5 से कम होगी मोस्ट ऑफ द ईयर, साल भर के अधिकतम टाइम में जिसकी पीएच वैल्यू 5.5 से कम होगी जिस सॉइल की, जिस मृदा की, तो उसको हम एसिडिक सॉइल बोलते हैं। और ये जो है अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, मणिपुर और मिजोरम में ये मुख्यतः पाई जाती है ऐसी सॉइल, और जबकि राजस्थान में ऐसी मिट्टी ये जो है अम्लीय मिट्टी नहीं पाई जाती है। तो ऑप्शन ए जो है 164 का राइट ऑप्शन होगा।
भाखड़ा नंगल परियोजना के अंतर्गत किस नदी का दोहन किया जाता है? तो इसमें पूछा गया है कि भाखड़ा नंगल परियोजना को किस नदी से पानी मिलता है। ऑप्शन बी राइट आंसर है इसके लिए। भाखड़ा नंगल बांध जो है भूकंपीय क्षेत्र में स्थित विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्व गुरुत्वीय बांध है। यह बांध पंजाब राज्य के होशियारपुर जिले में सतलुज नदी पर बनाया गया है। और एक और क्वेश्चन हमने पीछे पिछले वीडियोस में भी डिस्कस किया था कि भाखड़ा डैम जो है प्रोजेक्ट, इसके संस्थापक किसको माना जाता है? तो सही उत्तर उत्तर था इसका सर छोटू चौधरी राम, सर चौधरी छोटू राम। तो ये याद रखेंगे आप। भाखड़ा बांध जो है हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले के बिलासपुर के पास भाखड़ा गांव में सतलुज नदी पर बना एक कंक्रीट का ग्रेविटी बांध है, यानी गुरुत्वीय बांध है। इस परियोजना के लिए समझौते पर पंजाब के उस समय के राजस्व मंत्री सर छोटू राम ने नवंबर 1944 में बिलासपुर के राजा के साथ हस्ताक्षर किए थे। और इसकी परिकल्पना जो की थी सर छोटू राम ने, ये 1923 में ही कर ली थी। मतलब उन एक तरह से दूरदर्शी थे। उन्होंने 1923 में इसकी परिकल्पना कर ली थी कि यहाँ पर ऐसे एक बांध बन सकता है। और बाद में ये पंजाब के जो थे राजस्व मंत्री भी बने थे। और एक क्वेश्चन इससे और पूछा जाता है कि किस किस राज्य को जो है इस परियोजना से जल प्राप्त होता है, तो इसमें पंजाब, हरियाणा और राजस्थान को जो है पानी की आपूर्ति होती है। और यह पंजाब, हरियाणा और राजस्थान सरकार का एक संयुक्त मिला जुला जो है उद्यम है। और उन्नीस में जो है ये बांध बनकर तैयार हो गया था। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, भारत के किस राज्य का लिंगानुपात 1000 से अधिक है? तो 2011 की सेंसस पर ही ये क्वेश्चन बेस्ड है। ऑप्शन बी 166 के लिए राइट ऑप्शन है। केरल में जो है सेक्स रेशियो जो है 1000 से अधिक है। तो सेक्स रेशियो की बात जब हम करते हैं तो कितने 1000 पुरुषों पर कितनी महिलाएं हैं तो ये देखा जाता है। तो केरल में जो है 2011 के सेंसस के हिसाब से 1000 पुरुष हैं तो उन पर एक हज़ार चौरासी महिलाएं हैं। और ये बड़ा है, जो 2001 में सेंसस हुए थे उस समय जो था केरल में 1000 पुरुष थे तो उनके बराबर में एक हज़ार अट्ठावन महिलाएं हुआ करती थी, जबकि 2011 में 1000 पुरुष हैं तो उस पर एक हज़ार चौरासी महिलाएं हैं। और दूसरे नंबर की बात करें तो हम जो आपकी यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है पांडुचेरी, उसमें भी जो लिंगानुपात है वो एक हज़ार सैंतीस है 2011 की सेंसस के हिसाब से, यानी 1000 पुरुषों के सामने जो है एक हज़ार सैंतीस महिलाएं हैं। हिमाचल प्रदेश के लिंगानुपात की बात करें तो 1000 पुरुषों के सामने नौ सौ बहत्तर महिलाएं हैं, जबकि सबसे कम लिंगानुपात में दमन एंड दीव और दादर नगर हवेली जो हैं ये दोनों यूनियन टेरिटरीज ही हैं।
ये आती हैं। दमन और द्वी में जो है 618 महिलाएं ही हैं 1000 पुरुषों पर, और दादर नगर हवेली में 774 महिलाएं हैं 1000 पुरुषों पर। तो सबसे कम जो है दमन एंड द्वी का है 1000 पुरुषों पर 618 महिलाएं। और अगर राज्यों की बात करें तो राज्यों में सबसे कम जो है लिंगानुपात 2011 के सेंसस के हिसाब से हरियाणा का था। हरियाणा में 1000 पुरुषों के सामने कुल आठ सौ नवासी, एट, एट सेवेंटी नाइन महिलाएं थीं। तो टॉप पे आपका केरल है राज्यों में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इसमें पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे लंबी सिंचाई नहर है? तो ऑप्शन सी इंदिरा गांधी नहर इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। ये छह सौ उनचास किलोमीटर की, लगभग साढ़े छः सौ किलोमीटर की सबसे लंबी नहर है। इसमें राजस्थान फीडर नहर और राजस्थान मुख्य नहर शामिल हैं। और हमने देखा कि राजस्थान फीडर नहर और राजस्थान मुख्य नहर जो है इसमें शामिल है 650 किलोमीटर में। ये जो राजस्थान मुख्य नहर है इसको आजकल गांधी नहर के नाम से जाना जाता है और ये पंजाब और ये हरियाणा में एक सौ वन सिक्सटी सेवन किलोमीटर है ये नहर और राजस्थान में चार सौ बानवे किलोमीटर ये बहती है। और बात करें कि इस नदी नहर को जो है पानी जो है हरिरेक बांध जो है मिलता है और हरिरेक बांध से इसको पानी मिलता है और ये थार रेगिस्तान तक ये जाती है और सतलुज नदी से जो है ये हरिरेक बांध में पानी आता है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। The main objective of IRDP is, option D इसके लिए राइट आंसर है रूरल डेवलपमेंट है पुअर्टी एलिवेशन, ग्रामीण विकास तथा गरीबी उपशमन इसका मुख्य कारण है। आईआरडीपी आप जानते होंगे इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम इसके लिए फुल फॉर्म है और ये 2 अक्टूबर 1980 से ये शुरू किया गया था। नेक्स्ट देख लेते हैं 169 जो ये स्टेटमेंट दी गई है, मध्याह्न भोजन योजना वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में आरंभ की गई थी। तो उन्नीस सौ पचानवे में ये शुरू की गई थी यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ प्राइमरी एजुकेशन यानी प्राथमिक शिक्षा के सर्वत्रीकरण के लिए मिड डे मील योजना। The national programme of nutritional support to primary education popularly called mid day meal scheme was launched on 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को with the twins objective of, दो ऑब्जेक्टिव थे, boosting universalisation of elementary education जो कि ऑप्शन में दिया गया है, by increasing enrolment retention and attendance, और इसके साथ ही जो अटेंडेंस है या रिटेंशन है कि बच्चे स्कूल छोड़ के नहीं जाएं और ज़्यादा से ज़्यादा एनरोलमेंट हो, ये भी इसके लिए एक इसके कारण था इस योजना को चलाने का। तो दो मुख्य कारण देखे हमने। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार कि कौन सा राज्य था जिसने सबसे पहले जो था मिड डे मील योजना शुरू की थी। तो तमिलनाडु पहला राज्य था जिसने बच्चों को स्कूल की ओर आकर्षित करने के लिए उन्नीस सौ बासठ में ही मिड डे मील की शुरुआत कर दी थी और बाद में 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को, जो कि हमने क्वेश्चन में भी पढ़ा, इसे केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में शुरू किया गया। तो स्टेट ने तो तमिलनाडु ने 1962 में शुरू की थी। इससे पहले एक और चीज़ हमको देखने को मिलती है कि भारत में जो था एक स्कूल फीडिंग प्रोग्राम चलाया गया था और ये मद्रास नगर निगम द्वारा चलाया गया था। तो आप देखें कि स्टेट में तो तमिलनाडु ने स्टार्ट की ये उन्नीस सौ बासठ में। अगर हम बात करें किसी नगर निगम द्वारा कहीं पर ये चलाई गई हो किसी अन्य स्टेट में, तो मद्रास नगर निगम में 1925 में ही जो था स्कूल फीडिंग प्रोग्राम के नाम पर जो था बच्चों को खाना देने की योजना 1925 में शुरू कर दी थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन भी है। नाबार्ड का मुख्यालय अवस्थित है, यानी जो नाबार्ड है इसका मुख्यालय जो है मुंबई में स्थित है। और नाबार्ड की अगर हम फुल फॉर्म की बात करें, कई बार ये भी पूछ ली जाती है, National Bank for Agriculture and Rural Development. याद रखेंगे आप, National Bank for Agriculture Agriculture and Rural Development, और इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। और कई बार ये भी पूछ लिया जाता है कि नाबार्ड जो था इसका फॉर्मेशन यानी ये कब बना था, तो 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को, यानी 12 जुलाई 1982 को इसकी फॉर्मेशन हुई थी, मतलब ये बनी थी बॉडी, रेगुलेटरी बॉडी भी इसको हम बोलते हैं। और ये भारत सरकार की मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर आता है। वर्तमान में इसके चेयरमैन जो हैं श्री शाजी केवी हैं। और बात करें कि किसकी रिकमेंडेशन पे ये नाबार्ड जो था स्थापित किया गया था, तो बी शिवारमनन की कमेटी थी, उन्होंने एक प्रस्ताव दिया था। और 1981 में, 1981 में पार्लियामेंट में, संसद में एक एक्ट पास किया गया और 61, जिसके अनुसार जो है 12 जुलाई 1982 को जो है इसकी स्थापना कर दी गई थी। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते रहिए, साथ-साथ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।